NDA में भी सब कुछ ठीक ठाक नहीं है। LJP के तरफ से एक और बयान जारी किया गया है, जिसके बाद JDU और LJP के बीच खटास और ज़्यादा बढ़ने की उम्मीद है। जी हां, नमस्कार, मैं हूं अभिषेक तिवारी, आप देख रहे हैं Live Bihar. बिहार में इसी साल विधानसभा का चुनाव है और उसी के इर्द गिर्द अब बिहार की राजनीति शुरू हो चुकी है। सभी राजनीतिक दल अपने अपने हथकंडे अपनाने में लगे हैं। इसी बीच NDA में घमासान है। JDU और LJP के बीच लगातार आरोप और प्रत्यारोप का दौर जारी है। अब ऐसे में LJP की तरफ से प्रवक्ता अशरफ अली ने एक और बयान दे दिया है। इससे पहले हम आपको बता दें, बयान सुनवाएंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको बता देना चाहते हैं कि अशरफ अली अभी फिलहाल LJP में संसदीय बोर्ड के मेंबर भी हैं और साथ ही साथ आपको बताते चलें कि चिराग पासवान ने तमाम अपने नेताओं और कार्यकर्ताओं को यह हिदायत दे दिया है कि किसी भी प्रकार का NDA गठबंधन को लेकर कोई और बयान नहीं देगा, यानी इसका सर्वे सर्वे वो अपने पास रखना चाहते हैं। जो कुछ भी करना होगा चिराग पासवान खुद करेंगे। बावजूद इसके LJP प्रवक्ता ने क्या कहा है, सुनिए आप।
क्यों केसी त्यागी जी के बयान आया है कि जदयू और लोजपा का कभी गठबंधन नहीं रहा है, तो ठीक है, अच्छी बात है, हम उनके बयान का स्वागत करते हैं। और 2005 से ही हम उनकी नीतियों से सहमत नहीं रहे हैं और समय समय पर विरोध करते रहे हैं। 2017 में एक ऐसी परिस्थिति बनी कि उनके मुख्यमंत्री जी को प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का आशीर्वाद लेना पड़ा और हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय चिराग पासवान जी ने कहा है कि प्रधानमंत्री जी का आशीर्वाद जिनको है हम उनके साथ हैं। तो वो 2017 में एक ऐसी परिस्थिति बनी, लेकिन हम स्पष्ट रूप से ये कहना चाहेंगे कि हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय चिराग पासवान जी के बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट दृढ़ संकल्प के साथ जो नहीं है, लोजपा उसके साथ नहीं।
दरअसल चिराग पासवान ने पत्र जारी करते हुए सीएम नीतीश से सवाल किया था। उसके बाद केसी त्यागी ने एक बयान दिया, जिस बयान में केसी त्यागी ने यह कह दिया था स्पष्ट तौर पर कि उनका गठबंधन LJP के साथ नहीं है, बल्कि जदयू और बीजेपी के बीच है। अब यही बातों को आड़े हाथों लेते हुए एक बार फिर से LJP की तरफ से यह बयान जारी किया गया है। देखने वाली बात है कि आने वाले समय में आखिर बिहार विधानसभा से पहले क्या LJP गुल खिलाती है या फिर NDA गठबंधन में ऐसे ही घमासान रहेगा या फिर ये जो मुद्दे हैं सारे सुलझ जाएंगे। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आगे की खबरों के लिए बने रहें Live Bihar पर और कोई जानकारी इससे जुड़ी हम तक आएगी हम जरूर लेकर आप तक पहुंचेंगे। आपका प्यार समर्थन हमें लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर एक खबर हम आप तक पहुंचा पाने में सक्षम हो सकें।